जी दोड़ा खुछी मना लो खुछी अभी तो तुम्हारे उमीद्वारी पानल नहीं हुए है खुल के बोलिये नस यह होना चाहिए नहीं होना चाहिए एक मिट मैं बताऊँ आना आपको इतना क्यों में चल रहे हैं जी जी तो चीज है हमारे उद्धो जी ने कहा कि पुतीन बाबा बनने को जा रहे है इस ही इसे ही जो प्रवक्ता आते हैं तो गठा बोलते है विपक्ष केनेता को गरे चलता ही है लेकिन मैं बता रहा हूं महाराष्ट के अंदर ग्राउन लेवल पर ये रिपोर्ट है कि वीजेपी चुनाव हार रही है उसके बाद जूद भी आप 41 सीटे बता रहे हैं तो मैं देखता हूं कि ओपिनियन पोल और एक एक लाग का सैंपल भी इतना मिस्लीड कर जाता है अभी तो मुझे लग रहा है कि अपिनियन पोल में लोग जूट बोलते हैं उसके लावाच चार से पाँच और जो यहीं कि बड़ी बड़ात है और उसमें प्लस माइन उसकता है इनडीय के 41 न आये 35 आजाए 36 आजाए 34 आजाएं लेकिन ट्रेंड जो है वो यह बता रहा है अब रिजल्ट एक्जाक्टी होते हैं, इनको तो कोई कुछ कह नहीं सकता, लेकिन फिर भी एक ट्रेंड पता लग रहा है किशोर जी और वो ट्रेंड जो है, वो मोधी के पक्ष में दिख रहा है। अब जो 270 सीटों पे सीरियसली लड़े, तो अजया लोग, 370 के पार तुप कैसे जाओगे। इसलिए मैं बुलता हूँ कि ओपिनियन पोल पर अजया जी जान भी लेते हैं, अजया जी उनका कहना है कि लड़ी आप सीरियसली जो आप लड़ रहे हैं, वो 270 पर लड़ रहे हैं। प्रभू को क्या बताओं मैं प्रभू को क्या बताओं प्रभू 226 सीटों पे हम लगबग 60 प्रतीशत मत पाये थे, 45 से 50 प्रतीशत सीट हमारे 55 सीटे हैं, तो 226 सा 55 जोड लीजिए, 213 हो गया। कहां हैं आप, किसी दुनिया में रहके बात कर रहे हैं। हिंदू, सिक, बहुद, जैन, इस्थाई को भारत की नागरिक्ता मिलनी चाहिए और नहीं मिलनी चाहिए। आज ग्रे मंत्री अमित्शा ने भी ये सवार पूछा है, अपने एक शाक्षातकार में उसका जवाब किशोर्तिवारी है। उद्धव ठाकरेश्रिफ से ना सपोर्ट सीए। मैं अभी बता रहा हूँ, मैं मेरा देश सेकुलर देश है, नागरिक्ता तो सभी लोगों को देनी चाहिए, और नागरिक्ता में हिंदू पर भारत ये हिंदू राष्ट है, और हिंदू का अधिकारों की जतन होना चाहिए। एक मिनिट मेरी बात तो सुनो मैं बता रहा हूँ अरे भई ये लागु होना चाहिए कि नहीं विवेक ये हिंदू की भूमी है सनातन भूमी है मतलब अलाइनस आप ही का है ये पार्टनर बोल रहा है तो आपको क्या कहना चाहेंगा है वो कल्चर के हिसाब से कह रहे है वो अरे मुझे बोलो भारत का समीदान खत्रे में है इस ही है हम कांग्रेश के साथ एक बात तो मजलो और आप सही बोले ना देखो मुझे लगता है विवेक ये को आखरी चुनाव है अगर ऐसे रिजल्ट आगए तो मेरे बात दी आपने क्या बोला ये आखरी चुनाव है विवेक जी चला गया इनका जी जी विवेक जी अदया अबर आचाहिज जएक ज Tanzanda ये करें धर कॉंग्रस हार नहीं सकती लेकिं 36 कॉंग्रस हार गई अपने बोला और सुनिल यादब जी आप पिछली बार कॉंग्रेस के साथ भी थे बीएस पी के साथ भी तब भी नहीं हो पाया था कैसे लिए सब पर चुके हैं दो हजार सत्रा में उत्तर प्रदेश की विधान सबाह में हम कांग्रेस के साथ थे जी और उनीस के चुनाओं के लोग सबाह में हम ब्यस्पी के साथ थे भेस के सामने घ़िश ने उसको भरोसा किया दस साल भरまぁनीत प्रदानमंसीनिगी को उनके उन wal पर की महंगाई कम हो जाएगी रोजगार के इंतिजाम होगे सीमाजी सीमाय सुरचित हो जाएगी जितने भी 순 कि जो भी पर भी काम नहीं किया अभी बीजेपी प्रावक्ता कह रहे थी चौविस चौविस घंटे काम करते हैं चौविस घंटे काम अगर किसान के लिए किये होते तो किसान के आए दोग नहीं हो जाती बेरोजगार नोजवानों के लिए किये होते तो रोजगार के इंतजाम हो जाते जिनके लिए किये है उनके कई हजार गुना आए बढ़ गई है आपके यह तो किनाद है उसमें आपके मालिक भी होंगे आप कैरहें आप बरोसा कायरे पर निये पारए बरोसा नहीं है यह मैंने और किशोर में गर में बैँकि तो पिंडियन पोल करा नहीं है हमारा पिंडियन पोल नहीं कह रहा है अभी तक जितने पिंडियन पोल आए हैं और आप इसको agree करें या disagree करें election में एक BJP और विरोधियों का चुनाव होता है और उसमें मोधी फैक्टर अटैच होता है जिसका लाब भारती अंता पार्टी को मिलता है 36 गड़ के अंदर local leadership BJP की लगबग लगबग finish थी लेकिन मोधी फैक्टर की वज़े से 37 गड़ में वापसी हुई मध्य प्रदेश के अंदर शिवरा सिंग चोहां के खिलाफ पहौल था लेकिन नरेंद्र मोधी के फैक्टर की वज़े से वापसी नी हुई 18 साल बाद 150 सीटों वाली वापसी हुई कौन रिस्क लेगा गुजरात के अंदर मुक्यमंत्री से लेके मंत्री संत्री तक बदल थी भारते इंतरपाटी ने लेकिन नरेंद्र बोधी को भरोसा था अमिच्छा को भरोसा था उसकी रणनीती पर तो उन्होंने वापसी करी 1500 सीटों की वापसी करी हर्यावा में अभी यही रिस्क लिया है बीजेपी ने कॉल लेता है कॉंग्रेस के पास एक मौका है रिस्क लेने का सटिन पारेट कुछ यह बना पाई राजस्तान के अंदर नहीं तो पॉइंट यही है कि यंग लीडर्शिप को आगे आने नहीं देते जी आप क्या ही आप मैं देख ले हूँ पाँच भी बारी जया बच्चन को आपने राजी सब अवेज़ा पांच भार दो पॉइंट बोले बोली बोली आपने दो पॉइंट रखे मैं दोनों का जबाब दे रहा हूँ पहला पॉइंट आपने रखा कि सिर्फ न्यूज एटीन इंडिया ही नहीं कई मीडिया हाउसेज का एग्जिक पॉल ये बता रहा है कि मोधिली और विजेपी आ रही है यही बात तो मैंने पुझी बीजेपी के पच्छ में बात रहा है कि आप अपने तत्यों को ठीक करें मामला बिल्कुल ठीक नहीं है और उसके बाद अगर जब भी विपक्ष की सरकार आई है चाहे 89 का मामला हो बाद में भी रहा हो तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ असली चीज होती है राजनीत में जजबा की और उसको पेश होने की तितिया 77 का चुनाओ जब था तो एक बिल्कुल लहर दिखती थी आपको कैसे आप कह रहे हैं 77 में तो इंदरा गांदी का यही कहना था कि मीडिया मेरे को हर बारा है लेकिन वो लहर दिखती थी और लहर दिखती थी तो और वो लहर अगबारो मेनेजर तब एलेक्ट्रोनिक मीडिया नहीं हुआ करती थी बाद में इंटेव्यू आए जब हार गई तब नोने कहा कि मुझे intelligence bureau ने कहा कि 330 सीटी यह intelligence bureau ने कहा लेकिन intelligence ने तो इसलिखा क्यों कि intelligence bureau मेरे को रिपोर्ट कर दा तो बाद में मुझे जिताते रहते हैं intelligence केसाफसे खुश को वोर्टीयां अपने सर्वेजब करती हैं तो वो अपने तरीके से बताती है तो यह थीक है कि यहां जो है यह प्पोलिस्टर कर रहे हैं इंडिपेंडनेट्डün कर रहे हैं यह स देखने की कोशिक कर रहा है इसमें ऐसा नहीं कि 100% हुने जा रहा है यह यह 5% का तो यह खुद कहे के चलते हैं कि यह भी सच है कि आज का मद्धाता जो है वह क्या बोलता है या क्या समझता है या क्या बताता या यह एक अंतर जरूर है नहीं आप कितना मानके चल रहे हैं इसमें वोट शेयर में एंपल्स मानास 5% से कम रहेगा कम का वोट शेयर में वोट तो वेजय पी की 45% हो जाएगी यही हो सकता है मैक्सिम्म और विपक्षी 5% बढ़ हो जाएगी जाँ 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 जाँए तो उससे सीटों में बहुत जादा चार सो ग्यारा से जरूर असर पढ़ जाए लेकि सरकार आता है तो लास्तें 37 परसेंट था बीजेपी का वोट शेर वही है तो आट परसेंट बढ़ड़ा है बीजेपी का वोट शेर अगर कम हम लोर साइड भी लेके चले तो मतलब अपने आप में बहुत है सुनील यादव कुछ एड़ करना चारे है लेकिन डॉक्टर अजयालोग भी काफी दिर से कुछ एड़ करना चारे है डॉक्टर अजयालोग क्यूं मेक यो पॉइंट आप अपनी बात को रखिए नहीं मुझे कुछ पॉइंट ऐसा नहीं आखुजी ने बता ही दिया मैं वही याद दिला रहा था सुनील जी को कि भईया आप 1977 में इलेक्ट्रोनिक मीडिया रथा ही नहीं और एग्जिट पोस होगर होते ही नहीं थे और 77 की एक बार थी जैप्रकाश की हुंकार थी और ए लोगड़ जानझा कर रहे हैं कि सब आपको कहरे हैं थे हम लोग आप लोग आगार जाएंगे यह नहीं था अब मत भूलिये कि कॉंग्रेस जब भी हारी है जब जब कांग्रेसीया रीता ईश्टा भश्टचार के मुद्दे पर कॉंग्रेस 77 में भश्टचार और इंद्रा गांधी के एमर्जनसी के कारण 89 में फोर्स का मुद्दा था ये 10 साल में आपने हमारे खिराफ आस तक वे एक आरोप नहीं लगा पाई भश्टचार का उल्टा आप लोग के दस्टचार के खाना में एक प्रेवाद एक निकल कि आ रहे है अरोप तो लगाए लेकिन चिपके नहीं नहीं पर गया राफ एल लगाया उन्हीं पर गया माफी मांगनी पड़ी सबूत इतने अकाटे हैं बेल नहीं मिल रही है आप लोगो आप लोगो की तो अब पिस करेंगे एक परसेप्शन बन रहा है कि आप कि ए समय करें कि नहीं है और जाने वाले सब चोरों को इकठा कर रहो हुए हमें किसी तरह से जित्वा प्राक्टिस कीजिए कोई बात नहीं हम तो डटे हुए है हमारी जिंता मत करिया अब मोदी जी तो दस साल और रहेंगे पता नहीं मोदी जी रहेंगे कि अजीत पवार को प्राइम मिनिस्टर बनवादे मैं नहीं जानता आगे क्या आप लोगों का ट्रेंट जा रहा है जिस तरीके से प्रश्टाचारियों को आप जोड़े जा रहे हैं इस पवार प्राइम जी तो नहीं पुलेंगे आप जी तामत प्रॉलिमा आना एक एक क्विक कॉमेंट कि शांतनु जी यह चार सो गैरा और यह एक सो पांच ऐसा क्यों हो रहा है एक लाइन में गर का है कुई है, देखे मेरे खाल से मोदी का का म है और जिस तरह से बनेफिशरी विटर को कॉंसॉलिडेट करा है और इदर शुर्णतु नाद हन्दू वोट को घूरा और प्रेवोंु पर हैजिए मुट है चामतिश और लिक्ता है जो गलती से मैंने पढ़ ली और आज ट्विटर पर ट्रेंट करें और आज ना पढ़े मैं जो कोशिश है असमिता की पहचान है राष्ट का गौरव है और मोधी का नेतरत है और भारती दिंता पार्टी की लगातार काम करने की एक जो राजनीद की है 24 by 7 की वो है ऐसी कौन राजनीद कर पाता चला इसके पहले बता दिए जाए और लद्दा की एक सीट है वहाँ साथ दिन बिताएंगे चुनाओ के समय पांच दिन आप लंदन में रहेंगे तो कहां और कैसे विपक्ष बनेगा ये तो समझा दिए मुझा और ये राज्यों का अलग अलग वेपाद लोगसभा के चुनाव में ये जनता शायद देखी नहीं रही कि चुनाओती हो रही है कोई प्रेजिधेंचिल फॉर्म ऑफ एलक्शन हो रहा है और बीजे मुझा पी करने के का थिकार है अगर टीम इंडिया की बैटिंग्स 35 की बात बात करते हैं उससे पहले इकत्तर में लाइन्स हुआ उनका इंदरा अपनी तरह मोड़ दिया और गरीमें अटाओ और वो चल गया तो जो इंदरा गांधी कर रही थी आप यहां पर बीजेपी अपनी स्टेंग्थ पर खेल रही है और स्टेंग्थ पर खेलने का मतलब यह कि न्यूज 18 का मेगा ऑपिन पॉल है लेकिन इसमें कोई दोर आए नहीं है मुझे कहने में कि भारतिये जनता पार्टी 2024 के अंदर अपना सर्वर स्टेश प्रदर्शन करने की और है वो 305 होती है 306 होती है 330 होती है लेकिन इसके बारे में पुछ नहीं का जबता है लेकिन समय समय हमारा सर दीज जी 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 पिचोर तो यहांबे ब्रेक ले रहे हैं और ब्रेक बजाते हुए बता दें आपको 411-105 ये कह रहा है न्यूज 18 का मेगा उपिनियन पोल जी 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 ज